जय हिंद एवरीवन, मैं sahil kumar आप सबका defence mania वेलकम करता हूँ। आज हमारा थर्ड लेक्चर है, that is decimal fraction. I hope आपने जो फर्स्ट लेक्चर है दैट इज मिक्सचर का, एंड जो आपका जो सेकेंड लेक्चर था आपका प्रोबेबिलिटी का, उसको आपने कंप्लीट कर लिया है। अगर नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में या defence mania के चैनल पे जाओगे, यूट्यूब चैनल पे जाओगे, वहाँ पे प्लेलिस्ट का लिंक है। प्लेलिस्ट पे AFCAT 1 2023 क्लिक करना और आपको बाकी के दोनों लेक्चर्स भी मिल जाएंगे। सो, आज बात करने वाले हैं Decimal Fraction के बारे में। बहुत सिंपल टॉपिक है, एक क्वेश्चन आते हैं। मैंने आपको बताया था मैं उन टॉपिक को पहले उठा रहा हूं जिनको आप लास्ट मोमेंट में पढ़ने के लिए छोड़ते हैं और इग्नोर कर देते हैं। भैया आपका रिस्पॉन्स चाहिए बस। आपने प्रोबेबिलिटी वाली वीडियो पे अच्छे से कमेंट किए थे, आप बताया था कि आपके क्या आंसर हैं। आज भी आपको एक होमवर्क में क्वेश्चन मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम sahil kumar है एंड आपको पता ही है मेरे बारे में, हर बार क्या ही बोलते रहूँ मैं तुम लोगों को। ठंड बहुत बढ़ गई है इसलिए आवाज़ फंबल करना पड़ रहा है क्योंकि मैं अभी घर पे बहुत सारे लोग हैं तो छत से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस हो सकता है, उसके लिए स्टार्टिंग में ही आपसे माफ़ी चाहता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। जब मैं बात करूँगा Decimal Fraction की, तो Decimal Fraction आप सोच रहे होगे कि सर ये बताओ Decimal Fraction लिखा है आपने टॉपिक का नाम, यहाँ पे अलजेब्रा के फॉर्मूले दिखा दिए ए बी सी डी, तो हमें समझ में ही नहीं आता। भाई देखो, Decimal Fraction अगर आपको पढ़ना है तो आपको दो तीन चीज़ें याद होनी चाहिए। पहला तो ये फॉर्मूले याद होने चाहिए। इंपॉर्टेंट क्या है मैं मार्क कर देता हूँ, इसमें इंपॉर्टेंट ये वाला फॉर्मूला है, that is A square minus B square, A minus B, A plus B. I hope कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर आप बचपन से पढ़ते हुए आए हो तो ये आपको आता ही होता, तो ये याद कर लेना। याद तुम्हें सारे करने हैं बट इंपॉर्टेंट ये है, ये याद कर लेना। इसके बाद तुम इसमें ये याद करोगे, इसको भी मार्क करो इंपॉर्टेंट, क्योंकि सारे क्वेश्चन इसी में बनते हैं, इसको भी मार्क करोगे, दैट इज इंपॉर्टेंट। इसके अलावा ये दोनों फॉर्मूले अगर तुम्हारे पास लगे कि तुम्हारे पास और टाइम है तो आप इनको भी और इनको भी याद कर सकते हो। मैंने मार्क कर दिया है एक दो, सॉरी ये वाला एक इंपॉर्टेंट, दो इंपॉर्टेंट, तीन चार पाँच। होपफुली आप इन फॉर्मूलों को जब याद कर लोगे तो आपके जो क्वेश्चन है वो अच्छे से बनने लगेंगे। अब बात करते हैं, सीधा हम क्वेश्चंस पे जंप करने की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन हमारे कैसे कैसे सॉल्व होंगे, तो बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन आते हैं। और पहला ही क्वेश्चन जो आपके सामने है वो एक बार चेक कर लो यार, रिकॉर्डिंग हो रही है, आजकल बहुत डर लगता है रिकॉर्डिंग ना हुई, पता चला कि मैं पढ़ा के बोल रहा हूँ और रिकॉर्डिंग ही नहीं हुई। ठीक है, तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे 2.39 का स्क्वायर माइनस 1.61 का स्क्वायर, ये किस फॉर्म में है? आप बोलोगे सर ये A square minus B square के फॉर्म में है। आखिर A square minus B square का फॉर्मूला क्या होता है? तो आप बोलोगे sir A plus B and A minus B, right. तो इसको मैं तोड़ देता हूँ, जब मैं इसको तो ओपन करूंगा तो क्या बनेगा, ये बनेगा आपका 2.39 प्लस 1.61 और ब्रैकेट में two point three nine minus one point six one, upon में क्या है आपका two point three nine minus one point six one. Definitely ये और ये कट जाएगा तो क्या बचेगा आपका two point three nine plus one point six one. समझदार हो, समझदार होगे तो आपको पता है कि इसका आंसर जो है वो क्या होगा, फोर होगा, राइट। तो ऐसे आपके क्वेश्चन बनते हैं। ये एक बेसिक क्वेश्चन था आपके अंडरस्टैंडिंग पर्पज से, और ज़्यादा टफ बनते भी नहीं है, बशर्ते आपको ये फॉर्मूले याद होने चाहिए। कौन कौन से, फिर से बता रहा हूँ, ये मैंने मार्क किया है आपके लिए इंपॉर्टेंट, इसके अलावा मैंने आपके लिए ये मार्क किया है दैट इज इंपॉर्टेंट, रट लेना इसको, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, और ये ए प्लस बी का होल क्यू वाला, ये बस याद कर लेना, बाकी कोई याद ना भी हो तो आपका काम चल जाएगा, ठीक है। और अगर टाइम मिले फुर्सत से तो इन सबको याद कर लेना। प्लीज़ मुझे बताना कमेंट में कि अगर तुम्हें ये रट गए हैं सारे फॉर्मूले तो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question is your zero point nine six का होल क्यू माइनस 0.1 का होल क्यू। यहाँ पे है ए स्क्वायर प्लस मतलब 0.96 का स्क्वायर प्लस 0.096 प्लस 0.1 का स्क्वायर। अब आपको पहले ये फाइंड आउट करना है कि आखिर ये किस फॉर्मूले पे एग्जैक्टली बैठा हुआ होगा। अगर मैं बात करना चाहूँ, मैं आपको दिखाता हूँ ये क्या है, तो ये आपका मुझे लगता है कि ये होना चाहिए A cube minus B cube है, ठीक है। इसको मैं ओपन करता हूँ तो ये आपका बनेगा। अगर मैं इसको ओपन करूँगा तो क्या बनेगा, ओ, एक मिनट, ठीक है। आप ये देखो, इसका फॉर्मूला क्या होता था हमारा, A cube minus B cube का A minus B A square plus A B plus B square. कुछ कुछ फील दे रहा है ना ये, A square plus A plus B square. इसको मैं तोड़ता हूँ, इसको मैं अगर ओपन करूँगा तो क्या बनेगा, ये ये बनेगा जीरो पॉइंट नाइन सिक्स का square minus sorry plus zero point bracket में ये सारा, ठीक है, zero point zero nine six plus zero point one का स्क्वायर, और क्या बनेगा यहाँ पे zero point nine six minus zero point one, यही बनेगा ना। ए फॉर्मूला क्या होता है, A cube minus B cube is equal to what, A minus B A square plus A B plus B square, यही तो बनता है। यही एग्जैक्टली मैंने यहाँ पे किया है। आप जब इसको आप देख रहे हो अपॉन में क्या है आपका, अपॉन में है 0.96 का square plus 0.096 plus 0.1 का स्क्वायर। ये और ये कट जाएगा, बचेगा क्या हमारे पास ये, that is 0.96 minus 0.1, आपका आंसर आ जाएगा 0.95। एक बात ध्यान रखना आप लोग बहुत अच्छे से, इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है उसको हमें ध्यान रखना है। पहला ये कि आप पेपर में इस तरीके से सॉल्व नहीं करोगे, आपको पता चल गया कि क्या ये A cube minus B cube के फॉर्म में है, आपने इसका फॉर्मूला लिख लिया, तो आपको बस ये वेरीफाई करना है कि क्या नीचे वाला जो है वो A square plus A B plus B square के फॉर्म में है कि नहीं है। अगर ये फॉर्म में है दैट मीन्स कि आपको बस सीधा आंसर आएगा ए माइनस बी। समझदार के लिए इशारा काफ़ी, राइट। तो इस तरीके से आप इसको आंसर कर सकते हो, राइट। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, देखो ऐसे क्वेश्चन में ना अक्सर लोग डर जाते हैं, कि सर इसका आंसर क्या होना चाहिए, लेकिन काफ़ी ईजी है, ध्यान देते हैं कैसे। देखो अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि zero point one one one, zero point zero two two two, मुझे समझ में आता है कि क्या इसको मैं जैसे वैसे लिखता हूँ, क्या मैं इसको 0.1 का क्यूब लिख सकता हूँ? आप बोलोगे बिल्कुल सर 3 बार है। क्या मैं इसको 0.02 का क्यूब लिख सकता हूँ? आप बोलोगे सर बिल्कुल लिख सकते हो। लेकिन मुझे क्या दिखाई दे रहा है कि अपॉन में ना सेम टाइप नहीं है। लेकिन मुझे एक बात और समझ में आ रही है कि क्या मैं अगर इसमें से 2 को 2 बाई क्यूब कॉमन ले लूंगा, 2 का क्यूब कॉमन ले लूंगा, तो क्या ये मेरा 0.2 का होल क्यूब बन जाएगा, सॉरी 0.1 का होल क्यूब बन जाएगा? आप बोलोगे सर बन जाएगा। प्लस में अगर मैं आपसे ये बोलूं कि अगर देखो रुको एक बार साफ साफ करता हूँ इसको, मैंने क्या किया एग्जैक्टली नीचे मैंने क्या किया है, मैंने 2 की पावर क्यूब को बाहर कर लिया है, तो अंदर क्या बचा, अंदर बचा मेरे पास 0.1 का होल क्यूब प्लस 0.02 का होल क्यूब, राइट, यही तो बचा। अगर ये बचा तो ये और ये कट जाएगा और हमारे पास क्या आ जाएगा, one upon eight. One upon two cube का मतलब क्या होता है, वन अपॉन एट। पता ना क्या आंसर आएगा, या यही बताना पड़ेगा तुम लोगों को, बोलो भाई। ठीक है, तो आप बोलोगे सर बिल्कुल पता है, 0.125 आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फोर, ये तो यार देखो दिमाग लगाओ, यहाँ पे क्या इक्वेशन बन रही है, A square minus B square, लिख देता हूँ मैं इसको सीधा, 4.2 का स्क्वायर माइनस 1.9 का square, A square minus B square. देखो मैथ्स की टेंशन मत लो, अब उसके लिए मैं हूँ तो कुछ ना कुछ तुम्हारा जुगाड़ अब हो जाएगा, तुम्हारा भला एग्जाम में होने वाला है। So no need to worry, अगर मैं अभी कर रहा हूँ आपके लिए तो फ़ायदा मिलेगा तुम लोगों को, ठीक है। अगर ये बात है, इसका मतलब ये है ना कि अब मुझे नीचे वाले पोर्शन को तोड़ना पड़ेगा, नीचे वाले पोर्शन को अगर मैं ये कर दूं, अच्छा यार ये भी सिंपल है, ध्यान दो एक बार, 2.3 को मैं क्या लिख सकता हूं, आप बोलोगे सर 2.3 को आप लिख सकते हो 4.2 माइनस 1.9। एक मिनट साफ कर दो इसको थोड़ा सा, इतनी ठंड है भाई साहब, हाथ भी नहीं चल रहा, पता नहीं क्या होगा। तो मैं 2.3 को मैं क्या लिख सकता हूं, तो आप बोलोगे सर आप लिख सकते हो 4.2 माइनस 1.9, राइट। अच्छा मैं आपसे अगर पूछूं कि 6.1 को मैं क्या लिख सकता हूं, तो आप बोलोगे सर 6.1 को आपको लिख सकते हो 4.2 प्लस वन, सॉरी सिक्स पॉइंट, एक मिनट, 1.9, राइट। तो आपको पता है कि आप A square minus B square खोलोगे तो क्या बनेगा, ए माइनस बी और ए प्लस बी, राइट, यही बनने वाला है। तो आंसर क्या आएगा, 1।
सीधी बात, नो बकवास। आपका आंसर क्या आ गया, वन आ गया। इस तरीके से आपके जो क्वेश्चन है वो सिंपल सिंपल तरीके से सॉल्व हो जाएंगे। आपका जो सोल एम है वो बस ये होना चाहिए कि आप क्वेश्चन, आपके क्वेश्चन किस तरीके से फॉर्म हो रहे हैं और आप इनको इस फॉर्म में लेके आ पा रहे हो कि नहीं पा रहे हो, और डेफिनेटली Decimal Fraction के सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज थोड़ा सा डिफरेंट। क्वेश्चन क्या है आपका, 144 अपॉन में 0.144 है और 114.4 अपॉन में एक्स है। इसको हमें सॉल्व करना है। मैं अगर आपसे एक बात बताऊं, पहले मैं इसको लिख लेता हूं यहाँ पे 144 अपॉन में 0.144 is equal to what, 14.4 upon में एक्स, राइट। अगर ये है तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एक काम करते हैं, 144 है ना, एक काम करते हैं ये पॉइंट को हटाते हैं। अगर मैं पॉइंट को हटाऊंगा तो 1000 ऊपर चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा ये 144 मल्टीप्लाई बाई 1000 अपॉन में 144 is equal to 14.4 upon में एक्स, राइट, 1000 आएगा ये। 144 से 144 को हम काट सकते हैं, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, तो आप बोलोगे सर 1000 अपॉन में 14.4, फाइनल है ना, तो आपका फाइनल आंसर एक हज़ार नहीं सॉरी कुछ गड़बड़ कर दिया मैंने, एक्स की वैल्यू आएगी 14.4 अपॉन में 1000, एक डेसिमल पे ऑलरेडी जीरो है, एक जीरो के बाद आएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा 0.014 एंड 4। ठीक है, तो इस तरीके से आपके भाई Decimal Fraction के जो क्वेश्चन है सॉल्व किए जा सकते हैं। अभी और भी क्वेश्चन है उनको भी सॉल्व करेंगे, तुम भी थोड़ा फास्ट करने लगोगे जब आपको ये सारे फॉर्मूले अच्छे तरीके से याद हो गए होंगे, तो आपका माइंड काम करेगा कि एग्जैक्टली कहाँ कहाँ कौन कौन सा फॉर्मूला प्लेस हो रहा है। नेक्स्ट वन इज 5 इंटू, अब देखो यहाँ पे ना कोई फॉर्मूला मुझे दिख नहीं रहा है कि यार इसमें फॉर्मूला क्या पुट होने वाला है, लेकिन दिमाग लगाना हमारा क्या है, फर्ज है। अब जब दिमाग लगाएंगे, क्या मतलब तुम लोगों के पास दिमाग तो है ना, ठीक है। अब इसको मैं सॉल्व करने के क्लिक का ट्राई करता हूँ। पहली चीज़, अगर ये फाइव इंटू वन पॉइंट सिक्स है minus two into one point four है और नीचे 1.3 है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो आखिर कर क्या सकते हैं। अब नीचे 1.3 है ना, तो मुझे, मैं सोच रहा हूँ कि कैसे भी करके ऊपर भी 1.3 लेके आऊँ या फिर 1.3 का कोई मल्टीपल लेके आऊँ, तब जाके मेरा काम बनेगा। तो जोड़ के देख लेता हूँ, सिंपल सी चीज़ है, इसको मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका 8 आ जाएगा ना, हाँ 8 आ जाएगा। और अगर इसका मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या आ जाएगा, 2.8, 8 माइनस 2.8 अपॉन में क्या हो गया, 1.3 आ गया। जब माइनस करेंगे तो क्या आएगा, ये आएगा आपका 5.2 अपॉन में 1.3, पॉइंट से पॉइंट काट दो, 4 आ जाएगा आंसर। कभी सोचा होगा कि डेसिमल का फ्रैक्शन आंसर सीधा 4 आएगा, तो ऐसे क्वेश्चन में सिंपल सिंपल लॉजिक भी लग जाते हैं भैया, हर जगह फॉर्मूला लगाने की नीड नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 0.203, 0203 मल्टीप्लाई 2.92, मस्त क्वेश्चन है ये भी, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। दिमाग लगाते हैं इस पर थोड़ा सा, आखिर इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं इसी को सोचते हैं। मुझे एक बात इसको देख के बस ये समझ में आ रही है, एक बात बताओ, अगर इन्हें इन इस इक्वेशन को मुझे बिल्कुल सिंपल करना है, बिल्कुल सिंपल, तो कैसे कर सकता हूं मैं कि पॉइंट हट जाए। तो मुझे ये दिख रहा है कि यार एक दो तीन चार, पॉइंट के बाद चार डिजिट है, मतलब अपॉन में दस हज़ार आएगा, पॉइंट के बाद एक दो तीन चार, तो ये डेसिमल और ये डेसिमल अपने आप में कट गए, राइट। यहाँ पे एक डेसिमल पाँच के पहले है, मतलब अपॉन में टेन करूंगा, अपॉन में टेन करूंगा तो ये सात से हट जाएगा, यहाँ से भी हट जाएगा, दस दस सौ हो जाएगा। इसका अगर इसका भी डेसिमल हटाऊं तो इसका भी अपॉन में सौ आएगा, तो सौ सौ कट जाएगा। तो मेरे पास क्या बच गया finally, two zero three multiply by दो सौ बानवे अपॉन में सेवेंटी थ्री मल्टीप्लाई बाई एक सौ पैंतालीस मल्टीप्लाई बाई सात। आया कि नहीं आया? जिनको ना समझ में आ रहा हो देखो टू पॉइंट नाइन टू को मैं क्या लिख सकता हूँ, दो सौ बानवे अपॉन में सौ लिख सकता हूँ ना, ये पॉइंट हट गया। और नीचे कर सकता हूँ एक सौ पैंतालीस बटे दस, क्योंकि पॉइंट पॉइंट के बाद केवल पाँच है, और मल्टीप्लाई में सात बटे दस, दस दस सौ ही तो होगा, और दस से दस कट गया, ये दस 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 सौ हो गया, सौ से सौ कट गया, और यहाँ पे भी चार जीरो था, यहाँ पे भी चार जीरो था, ये भी कट गया, तो हमारे पास ये आ गया। इसका आंसर आपका आ जाएगा जीरो पॉइंट एट। एक बार आप कैलकुलेशन करके वेरीफाई कर लेना, जब आप इनको कट वगैरह करोगे तो आपको समझ में आएगा कि आखिर ये आंसर कैसे आया। वैसे तो मुझे साफ साफ कैलकुलेशन दिख रही है कि अगर चार तिहाई बारह, चार से तो नहीं जाएगा ना, आठ, हाँ जा सकता चार तिहाई बारह, हाँ देखो तिहत्तर से ये चार बार में जाएगा, फोर टाइम्स में जाएगा, राइट। सात से काटूं इसको, सात से काटूं, सात दूना चौदह और सात नवा तिरसठ, राइट। अगर मैं इसको पाँच से काटूं तो ये जाएगा आपका पाँच बार में, तो आपका आएगा फोर बाई फाइव, यानी कि zero point eight. Next question, next question है आप, एक मिनट, हाँ यही क्वेश्चन आपको मुझे होमवर्क में देना है, इसको भैया सॉल्व करके कमेंट में बताओगे। और भी इसके बहुत सारे क्वेश्चन, द मोमेंट हम लोग सारे टॉपिक कंप्लीट कर लेंगे, उसका बेसिक पढ़ लेंगे सारा, तो फिर हम प्रैक्टिस करना स्टार्ट करेंगे, जहाँ पे हम आपके साथ बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे। एंड you know कि मैं मैराथन वगैरह ही प्लान करते रहता हूँ, तो इसीलिए प्लीज़ defence mania को Subscribe कर लो। Thank you so much, जय हिंद। ये आप देख रहे हो एट पी एम सीरीज वाला लेक्चर, जो कि फर्स्ट जैन से हमने स्टार्ट किया था और ये टेंथ जैन तक चलने वाला है। बाकी इसके सारे अपडेट्स अपने टेलीग्राम ग्रुप पे भी मिल सकते हैं, और मेरे लिए कुछ मैसेज हो तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप पे eight seven zero nine four nine six four seven four पे कर सकते हो। इस क्वेश्चन का सॉल्व करके वीडियो अपलोड होने के बाद तुरंत आंसर लेके आना। Thank you so much and जय हिंद। और बताना भी तुम्हें कि क्लास कैसी लगी।